हेलो बच्चों, कैसे हो? देखो, रफ़ी सर की तीन बातें हमेशा याद रखना। पहली बात कि जिसकी नोटबुक में नहीं होता है रफ़ी सर का tricks एंड कंसेप्ट, उससे नहीं बनता एग्जाम में every question quick and perfect. And point number two कि बेटा फार्मूला को नहीं कंसेप्ट को ब्लड में डालना है। एंड पॉइंट नंबर थ्री, जो पहले दो पॉइंट हमने बताया है उसको याद रखना है। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे SALT ANALYSIS के बारे में। That means salt में जो कैटायन होंगे उसको कैसे एनालाइज करेंगे। वैसे ही एनायन का भी हमें करना है, बट आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि कैटायन को कैसे एनालाइज करेंगे। हमारे पास टोटल कितने कैटायन है एनालिसिस के लिए? 28, राइट। तो 28 कैटायन को स्टेप वाइज हमें क्या करना है, एनालाइज करना है, पहचानना है। तो इसको डिफरेंट ग्रुप में ये सारे कैटायन को डिवाइड किया गया है। तो कौन से ग्रुप में कौन से कैटायन हैं, उनके हैलाइड या सल्फाइड या हाइड्रोक्साइड का कलर कैसा है, उनको कैसे आप ट्रिक से याद रखेंगे, उसके लिए रफ़ी सर आपके पास आए हैं। तो ध्यान से समझो बेटा, सबसे पहले है group number zero. Group number zero में सिर्फ और सिर्फ एक कैटायन है, that is N H four plus, right. और उसके बाद है ग्रुप नंबर वन, इसमें तीन कैटायन है। ध्यान से देखो कौन कौन, सिल्वर, लेड और मरकरी। आप कैसे याद रखेंगे, ध्यान से समझो। इसको लिए निमोनिक्स है, ए जी से आज, पी बी से प्रभु, एच जी से होंगे। तो कैसे याद रखेंगे, आज प्रभु होंगे। और इनकी जो हैलाइड होंगी that is chloride, वो किस कलर की होंगी, वाइट। तो कैसे कनेक्ट किया रफ़ी सर ने, ध्यान से समझो। आज प्रभु होंगे से आपको ग्रुप वन के कैटायन याद हो गए, और प्रभु चूंकि गॉड हो गए तो वो तो किसी ने आज तक देखा नहीं, राइट। तो इसलिए chemistry में वाइट कलर या कलरलेस एक ही मतलब है, तो उसी से कनेक्ट किया है। आज प्रभु होंगे और प्रभु किसी को देखते नहीं है, तो इसलिए इनकी सारी की सारी हैलाइड क्या होंगी, क्लोराइड क्या होंगी, वाइट कलर की होंगी। तो ये ध्यान रखना बेटा, ग्रुप वन के कैटायन को कैसे याद रखेंगे और उसकी क्लोराइड का कलर कैसे याद रखेंगे। आज प्रभु होंगे और प्रभु नहीं दिखेंगे तो वाइट कलर से, तो ये ग्रुप वन हो चुका है आपका। Now group number two में टोटल 11 कैटायन है, तो उसको भी हमने चार पार्ट में डिवाइड किया है। ध्यान से देखो, फर्स्ट में तीन है, फिर सेकंड में दो है, फिर उसके बाद दो है, फिर टोटल चार हैं। तो इसको कैसे याद रखेंगे, तो उसके लिए सबसे पहले हमने कलर सबका बताया है कि ये तीन का कलर ब्लैक होगा, ये दो का कलर ऑरेंज है, ये दो का है ब्लैक या ब्राउन, राइट, और ये चार का कलर है येलो। ध्यान से देखो, ये ब्लैक का बी लिया, ऑरेंज ओ, ये ब्राउन का फिर से बी और येलो का। तो बॉबी नाम का लड़का हो गया, और उसके लिए क्या कनेक्शन लेके आ रहे हैं, ध्यान से देखो, बॉबी नाम के लड़के को कुछ तो प्रॉब्लम होगी, right. C U P B और एच जी से बना लिया, कुछ तो प्रॉब्लम होगी, तो उसका कौन सा कलर हो जाएगा, ब्लैक, उनकी सल्फाइड का।
सुबह सुबह तो उसका कौन सा कलर हो जाएगा? Orange. S B plus three वाले या प्लस फाइव वाले का, राइट। इनकी सल्फाइड का कलर कौन सा हो जाएगा? ऑरेंज। तो कुछ तो प्रॉब्लम होगी सुबह सुबह बिना स्नान, बिना स्नान ये बिस्मथ और टीन प्लस टू वाले का कैसा होगा? ब्राउन कलर होगा, राइट। और सुना है आगे आगे कड़ाके की सर्दी पड़ेगी, इसका येलो कलर हो जाएगा। तो ध्यान से देखो ग्रुप टू में टोटल इलेवन कैटायन है, उसको पार्ट वाइज में डिवाइड करके उसके कलर को और कैटायन को कैसे याद रखेंगे वो हमने क्लियरली आपको समझा दिया एक ट्रिक से। वैसे ही ग्रुप नंबर थ्री में तीन है, कौन-कौन? आयरन, एल्युमिनियम और क्रोमियम। तो इन तीनों को अगर क्लब करेंगे तो ध्यान से देखो कैसे पढ़ सकते हैं, फील, राइट, कनेक्ट कर सकते हैं कर, तो आप कैसे याद रखेंगे? फील कर। और इसका कलर कैसा है? तो ब्राउन, वाइट और ग्रीन। तो कैसे याद रखेंगे? ध्यान से देखो। बाय द वे ये कलर क्यों शो कर रहे हैं? क्योंकि आयरन प्लस थ्री में डी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो राइट कलरफुल होंगे। एल्युमिनियम प्लस थ्री सारे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, वाइट कलरलेस, और क्रोमियम में अगेन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ग्रीन। तो, तो याद कैसे रखेंगे? फील कर बेवफा गर्ल, डेट मीन्स इनकी जो हाइड्रोक्साइड होंगी वो ब्राउन कलर की होगी, आयरन की, एल्युमिनियम की वाइट और क्रोमियम की ग्रीन। तो याद कैसे, कनेक्शन क्या कैसे क्या, ध्यान से देखो। फील कर, बेवफा मतलब बे से ब्राउन, वफा मतलब वाइट, राइट, और ग्रीन गर्ल से जी से ग्रीन और जी से गर्ल। तो इस तरीके से आपको कनेक्ट करना, फील कर बेवफा गर्ल से आप याद रख सकते हो ग्रुप नंबर थ्री के कैटायन और उसके कलर को। नाउ ग्रुप नंबर फोर में टोटल चार हैं, जिंक, मैंगनीज, कोबाल्ट और निकल। ध्यान से देखो कैसे कनेक्ट किया रफी सर ने, सिंपल ट्रिक से। जिंदगी में, जेड एन से जिंदगी, एम एन से में, जिंदगी में, तो जिंदगी में क्या होना चाहिए? उजाला होना चाहिए, राइट, वाइट, इसलिए उजाला मतलब वाइट कलर, राइट। तो जिंदगी में उजाला होना चाहिए, तो जिंदगी में मतलब इनकी सल्फाइड वाइट कलर की होंगी, कोई अंधेरा नहीं, तो इसका मतलब इन दोनों की सल्फाइड ब्लैक कलर की होंगी। तो देखो बहुत अच्छा निमोनिक्स बना दिया, जिंदगी में उजाला होना चाहिए, कोई अंधेरा नहीं, तो कोई अंधेरा नहीं मतलब कोबाल्ट और निकल की सल्फाइड ब्लैक कलर की होंगी। वैसे ही ग्रुप नंबर फाइव को कैसे याद रखेंगे, तो ध्यान से देखो इसमें कौन है, बेरियम, कैल्शियम और स्ट्रोंशियम, ये सब ध्यान से देखो तो पीरियोडिक टेबल के ग्रुप नंबर टू वाले हैं। तो इसको कैसे याद रखेंगे, बाटा का शोरूम, ध्यान से देखो बी ए से बाटा, सी ए से का हो गया, एस आर से शोरूम। और बाटा के शोरूम में सारे के सारे जो जूते हैं वो कौन से हैं, व्हाइट कलर के हैं, तो इनकी जो कार्बोनेट होंगी वो व्हाइट कलर के होंगी। और याद कैसे रखेंगे, बाटा का शोरूम से व्हाइट कलर के जूते हैं, राइट। वैसे ही ग्रुप नंबर सिक्स में कौन कौन है, पोटेशियम, सोडियम और मैग्नीशियम, राइट। इसको कैसे कनेक्ट किया, ध्यान से समझो कि एक हमारे पास क्या है, चांदनी नाम की लड़की है। चांदनी कैसे कनेक्ट किया, वाइट, चांद का कलर कैसा है, वाइट, तो उससे बना दिया चांदनी। तो चांदनी नाम की लड़की को अगर बोलोगे कहो ना प्यार है मुझसे बोलने को, तो वो गुस्से से क्या हो जाएंगी, लाल पीला हो जाएंगी। तो वही कनेक्शन क्या है, कहो ना प्यार है मुझसे, तो गुस्से से लाल पीला मतलब क्रिम्सन रेड, लाल येलो पीला, तो वो गुस्से से लाल पीला हो जाएंगी। डेट मीन्स पोटेशियम का कलर क्रिम्सन रेड, सोडियम का येलो और मुझसे वाले में वाइट आ जाएगा। और इससे वाइट से हमने कनेक्ट किया चांद, और चांद से बना दिया चांदनी। तो चांदनी को अगर बोलोगे कहो ना प्यार है मुझसे, तो वो गुस्से से लाल पीला हो जाएंगी।
And lastly group number zero जिसमें कौन है एन एच फोर प्लस, और इसकी पहचान कैसे करेंगे, तो इस पर ऐड क्या कर देना आपको, कंसनट्रेटेड एच सी एल। तो कंसनट्रेटेड एच सी एल ऐड करोगे तो वाइट डेंस फ्यूम आएगा, तो उससे पहचान में आ जाएगा कि एन एच फोर प्लस है। या फिर कॉपर प्लस टू के सॉल्यूशन में ऐड करोगे, अगर ब्लू कलर आ रहा है तो इसका मतलब कौन है, वो अमोनिया है वहाँ पे। तो ये आप ध्यान से देखो, टोटल 28 कैटायन को आपने क्या किया है, ध्यान से देखो तो 7 ग्रुप में डिवाइड कर दिया है, जिसमें ग्रुप 0 से स्टार्ट हो रहा है, 0 1 2 3 4 5 6, और हर ग्रुप में कितने एलिमेंट है वो भी क्लियर है। ग्रुप 0 में 1 है, ग्रुप 1 में 3 है, ग्रुप 2 में 11 है, ग्रुप 3 में ध्यान से देखो फिर 3 है, ग्रुप 4 में 4, 4 से 4 ऐसा कनेक्ट कर सकते हो, 5 में 3 है एंड 6 में भी 3 है। तो ये टोटल 28 कैटायन, उसके कौन से कंपाउंड बनेंगे प्रेसिपिटेट वाले, उसका कलर कैसे याद रखेंगे, हर ग्रुप के कैटायन को कैसे याद रखेंगे, रफ़ी सर ने एक सिंपल ट्रिक से आपको समझा दिया है। अब यहाँ पे एक पॉइंट ध्यान से समझना बेटा कि हमारे पास जो टोटल 28 कैटायन है तो उसका एनालिसिस हमें स्टेप बाय स्टेप करना है। हमें जो रिएजेंट ऐड करना है वो स्टेप बाय स्टेप ऐड करना है। तो जो भी अननोन सॉल्यूशन आपको गिवन होगा तो उसमें सबसे पहले ध्यान दें नंबर 1, सबसे पहले आप क्या ऐड करेंगे, डाइल्यूट एच सी एल। तो डाइल्यूट एच सी एल ऐड करने से अगर ग्रुप 1 के कोई भी कैटायन हुए आपके उस अननोन सॉल्यूशन में तो वो पहले क्या हो जाएगा, प्रिसिपिटेट बना लेगा। क्यों? क्योंकि उसकी सॉल्युबिलिटी बहुत कम है। तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। तो वो प्रिसिपिटेट बना लेगा, उसको फिल्टर करके बाहर निकाल लेंगे। बाकी जो 25 कैटायन बच गए उसमें आप क्या सेकंड नंबर पे क्या ऐड करना है, एच टू एस। अगर एच टू एस ऐड करोगे तो अगर इस 11 कैटायन ग्रुप 2 के 11 कैटायन जो इसमें से कोई भी हुआ तो वो सल्फाइड बना करके प्रिसिपिटेट बना लेगा और उसको फिर फिल्टर करके बाहर निकाल लेंगे। तो बाकी फिर कितना बच जाएगा, 14। फिर 14 में क्या ऐड करना है, ध्यान दें नंबर 3 पे आपको ऐड करना है N H four C L and N H four O H, ये सॉल्यूशन को ऐड करना है। ये ऐड करोगे तो ध्यान दो ग्रुप 3 वाले जो हैं वो हाइड्रोक्साइड फॉर्म में बाहर निकल जाएंगे और बच जाएगा कितना फिर 11। फिर फोर्थ नंबर पे आपको क्या ऐड करना है, बॉयल एच टू एस। यहाँ पे ध्यान देना पहले वाले सेकंड नंबर में सिर्फ ओनली डाइल्यूट एच टू एस या एच टू एस बोल देगा, तो यहाँ पे बॉयल करके डालना है थोड़ा हीटेड कंडीशन में। तो ये ऐड करोगे तो ग्रुप 4 वाले जो 4 कैटायन है वो आपका सल्फाइड फॉर्म में बाहर निकल जाएगा और बच कितना जाएगा, 7। फिर इसमें कौन ऐड करना है, तो 5 नंबर पे आपको क्या ऐड करना है, अमोनियम कार्बोनेट। आप ये ऐड करेंगे तो अगेन ग्रुप 5 के जो है आपके 3 कैटायन वो प्रेसिपिटेट बना करके बाहर निकाल लेंगे और बाकी बच जाएंगे 4। तो इस 4 को कैसे करेंगे, कॉन्क एच सी एल डालेंगे। अगर वाइट डेंस फ्यूम आ रहा है तो अमोनिया होगा, नहीं आ रहा है तो कहो ना प्यार है मुझसे वाला होगा। तो ध्यान से समझो, इसी ऑर्डर में आपको रिएजेंट ऐड करना है।
तो यहाँ पे ध्यान देना है कि इस पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे बेटा, तो बहुत तरीके से, जैसे ग्रुप थ्री के कैटायन कौन से हैं, चार ऑप्शन दे दिया, तो आपको सारे ग्रुप के कैटायन कैसे याद रखेंगे वो बता दिया, किस का कलर कैसा है वो पूछा जा सकता है, या फिर कौन से ग्रुप के लिए कौन सा रिएजेंट होगा वो पूछा जा सकता है। तो इसमें हमने पूरा कनेक्ट कर दिया बेटा एक सिंपल ट्रिक से। ये ट्रिक आपको कहीं नहीं मिलने वाली है, तो इसीलिए आप इसको अच्छे से समझ लें। और मेरा वीडियो लेक्चर आपको पसंद आता है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। Thank you.